नमस्कार दोस्तों, मैं Pradeep Kumar Sarkar, welcome back to my channel garden rooftop. दोस्तों आज मेरे सामने जो पौधा आप देख रहे हैं ये है lemon cypress. तो इसके बारे में जो है आज आपसे मैं शेयर करूंगा क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है इसका और किस कारण ये जो पौधा है ये मर जाता है अगर थोड़ा सा आपका लापरवाही करेंगे तो। दोस्तों चलिए इसके ऊपर जो है पूरा जानकारी मैं आपको दूंगा, बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए। पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और मेरा जो चैनल है गार्डन रूफटॉप उसको सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा, आप उसको सबसे पहले देख सकते हैं। तो दोस्तों ये जो पौधा आप देख रहे हैं ये एक ऑर्नामेंटल पौधा है। आप जो है इसको हेज के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, कहीं पार्क में भी देखा जाता है। लेकिन ये जो पौधा है ये lemon cypress है। इसको lemon cypress इसलिए बोला जाता है, इसका जो ये जो लीव्स है इसको आप क्रैश करेंगे तो ये lemon का स्मेल आएगा, तो इसलिए इसको lemon cypress बोला जाता है। तो दोस्तों lemon cypress और जो थूजा प्लांट है लगभग देखने में मतलब उसका जो शेप है वो देखने में थोड़ा एक ही लगता है, डिफरेंस मतलब जो है वो उसमें पत्ते के डिफरेंस है। इसका जो ये जो नीडल जैसा कांटा जैसा जो है इसका लीव्स है और जो थूजा है वो थोड़ा सा डिफरेंट लीव्स है। तो इसलिए ये देखने में थूजा और जो lemon cypress है ये देखने में एक ही जैसा लगता है, जो कि आकार है वो भी मतलब देखने में लगता है कि एक ही पौधा है। लेकिन ये पौधा जो है ये बहुत ही अच्छा एक इंडोर प्लांट है, आप इसको इंडोर में भी ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों ये पौधे का दूसरा नाम भी है, वो है गोल्ड क्रिस्ट। मैंने 3 महीना पहले इसको मैं plantation किया था, तो उसका वीडियो भी मैंने अपलोड किया था, कैसे इसका जो सॉइल मिक्सचर है उस वीडियो में मैंने आपसे शेयर किया था। तो plantation की पूरा जो वीडियो है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। वीडियो लिंक से आप इसके बारे में देख सकते हैं कि कौन सा सॉइल, कैसा सॉइल मतलब मैं सॉइल मिक्सचर बनाया था और कैसे इसको plantation किया था। तो दोस्तों चलिए वो plantation के बाद से लेके अभी तक का जो केयर है, मैंने इसको जो है कुछ भी मतलब इसको केयर नहीं किया, एक्सेप्ट जो है दोस्तों ये मैं कुछ दिन जो है इसको इंडोर में रखा, कुछ दिन जो है इसको आउटडोर में रखा। तो दोस्तों हाँ, ये जो प्लांट है आप इसको इंडोर में भी ग्रो कर सकते हैं और आउटडोर में भी ग्रो कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इंडोर में इसको ग्रो करेंगे तो कम से कम जो है 6 से 7 घंटा का जो ब्राइट लाइट है, ब्राइट सनलाइट है, उसको अगर मिल जाए तो ये अच्छा ग्रो करेगा। अगर आप इसको आउटडोर में ग्रो करेंगे तो मॉर्निंग सन जो है 3-4 घंटे की या तो 2-3 घंटे की अगर मॉर्निंग सन इसको मिल जाए, उसके बाद इसको जो है जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो सनलाइट है उसको अगर मिलेंगे तो ये बहुत अच्छा ग्रो करेगा। तो दोस्तों इसका वाटरिंग का जो है बहुत अच्छा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि ये ओवर वाटरिंग इसको बिल्कुल पसंद नहीं है। और ओवर वाटरिंग होगा अगर सॉगी सॉइल बनेगा, तो फिर ये पौधा जो है ये ख़राब हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको अभी इसका फर्टिलाइज़र की मैं बात करता हूँ। दोस्तों ये जो पौधा आप देख रहे हैं, अगर आप इसको विदाउट फर्टिलाइज़र के ग्रो करेंगे फिर भी ग्रो हो जाएगा, लेकिन अगर इसको ओवर फर्टिलाइजिंग करेंगे तो फिर ये जो पौधा है ये ख़राब हो जाएगा। तो दोस्तों ये इसको अगर आप साल में एक बार जो कि बैलेंस फर्टिलाइज़र जिसमें लगभग सारे जो न्यूट्रिएंट्स है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है, अगर रहेगा तो साल में एक बार भी अगर आप इसको फर्टिलाइजिंग करेंगे तो फिर ये पौधा जो है अच्छा ग्रो करेगा। तो दोस्तों इसीलिए ओवर फर्टिलाइजिंग इसको बिल्कुल पसंद नहीं है। दोनों कारण जो है वो जो जिसके कारण ये पौधा आपको मर जाएगा, एक तो जो है सॉगी सॉइल, ओवर वाटरिंग, और दूसरा जो है अगर आप इसको ओवर फर्टिलाइजिंग कर देंगे तो फिर ये पौधा आप नहीं बचा सकते हैं। फूल का जो ब्यूटी है वो तो है ही है, लेकिन फूल के अलावा भी जो कुछ प्लांट्स है जिसका ब्यूटी मतलब फूल बिना फूल के बहुत ही अच्छा होता है। तो दोस्तों ये जो प्लांट है ये बिना फूल के मतलब देखिए कितना अच्छा ये देखने में लगता है। तो दोस्तों चलिए आप भी इसको ग्रो कीजिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये जो इस पौधे के बारे में जो मैंने जानकारी आपसे शेयर किया आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और मेरा जो चैनल है गार्डन रूफटॉप उसको सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जैसे मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलेगा, आप उसको सबसे पहले देख सकते हैं। तो thank you दोस्तों, thank you very much for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye and happy gardening. Thank you दोस्तों।